अपशिष्ट जल कारण एवं निपटान, Waste water causes and disposal. गांव या शहर सभी जगह हम प्रतिदिन जल का उपयोग करते हैं। परिणाम स्वरूप उपयोग के उपरांत ज़्यादातर ये दूषित रूप में बहा दिए जाते हैं। क्या आप बता सकते हैं कि किन किन कार्यों के उपरांत दूषित जल घरों से बाहर बहा दिए जाते हैं? क्या घरों के अलावा और की और भी कहीं किन्हीं जगहों में जगहों से दूषित जल निकलता है और नालियों में बहा दिया जाता है? ऐसे तो दूषित जल क्या कहलाते हैं? यह अपशिष्ट जल कहलाते हैं। यह अपशिष्ट जल कहाँ जाता है? यह हमारे पर्यावरण पर क्या असर डालता है? क्या इसे क्या इसे इस प्रकार व्यर्थ में बहा देना चाहिए? दूषित जल को उपयोगी बनाने के लिए क्या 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 किया जाता है? आइए इन सभी प्रकार का उत्तर ढूंढने का प्रयास करते हैं। जल मूलभूत आवश्यकता। क्या जल के बिना जीवन की कल्पना की जा सकती है? स्वच्छ जल हमारी मूलभूत आवश्यकता है। निर्म क्रियाकलाप के स्वच्छ क्रियाकलाप के द्वारा जल, स्वच्छ जल के विभिन्न उपयोगों पर विचार करते हैं। जल की सफाई करने के प्रक्रम में जल के जल स्रोतों में प्रवेश अथवा उसके दोबारा उपयोग से पहले उसमें मौजूद प्रदूषकों को अलग करना जरूरी है, अलग करना जरूरी है, अलग करना जरूरी है। आयताकार खाली स्थानों में स्वच्छ जल के उपयोग लिखिए। क्या अपशिष्ट जल को, क्या अपशिष्ट जल को स्वच्छ कर पुनः उपयोग में लाया जा सकता है? जल की सफाई करने के प्रक्रम में अपशिष्ट जल को जल स्रोतों में छोड़ने से पहले प्रदूषक को अलग किया जाता है। अपशिष्ट अपशिष्ट विश्व जल विश्व जल दिवस बाईस मार्च को मनाया जाता है। संयुक्त राष्ट्र की जनरल असेंबली में 2005-2015 के अवधि को जीवन के लिए जल अंतर्राष्ट्रीय दशक के रूप में घोषित किया किया गया। जल के उपचार ट्रीटमेंट का यह प्रक्रम सामान्य रूप से वाहित मल उपचार कहलाता है। क्रियाकलाप टू, एक्सपेरिमेंट टू। आपने वाहित मल को घरों से निकलते हुए देखा होगा। इस तरह का वाहित मल और कहाँ कहाँ से निकलता है? रिक्त स्थानों को भरने का प्रयास करते हैं। स्थान गैर। अब आप यह पता कीजिए कि क्या यह वास्तविक वाहित मल वर्षा जल से मिलकर कहाँ कहाँ जाता है और किस प्रकार जल स्रोतों को प्रदूषित करता है। वाहित मल द्रव रूपी अपशिष्ट होता है। इसमें अधिकांश जल की मात्रा होती है, जिसमें घुले हुए जिसमें घुले हुए विभिन्न प्रकार को अलग अलग प्रकार को दूषित पदार्थ होते हैं। ये दूषित पदार्थ संदूषक कहलाते हैं। अपने घर के आसपास विद्यालय अथवा सड़क पर किसी घुली नाले को देखिए और उसमें बहने वाले वाहित जल का अवलोकन कीजिए। नाले के आसपास जाने से पूर्व मुंह रुमाल से ढक लीजिए। इन अशुद्धियों के कुछ सामान्य उदाहरण इस प्रकार हैं। कार्बनिक अशुद्धियाँ, मानव मल, जैविक अपशिष्ट पदार्थ, तेल, यूरिया, फल और सब्जी का कचरा आदि। अकार्बनिक अशुद्धियाँ, नाइट्रेट, फास्फेट धातुएं, पोषक तत्व, फास्फोरस और नाइट्रोजन युक्त पौधे पदार्थ, जीवाणु, हैजा और टाइफाइड आदि रोग उत्पन्न करने वाले। अन्य सूक्ष्म जीव, पेचिश आदि रोग उत्पन्न करने वाले। वाहित मल के रंग, गंध और किसी अन्य अवलोकन को नोट कीजिए और इस प्रकार प्राप्त जानकारी को सारणी में लिखिए। अब बताइए, आप अब जा अब आप जानते हैं कि वाहित मल एक जटिल मिश्रण होता है जिसमें निलंबित ठोस, कार्बनिक और अकार्बनिक अशुद्धियाँ, पोषक तत्व, मृतजीवी, रोगवाहक जीवाणु एवं अन्य सूक्ष्म जीव होते हैं। हमने देखा कि हमने देखा कि घर से वाहित मल कच्ची नलियों से होते हुए विभिन्न पेयजल स्रोतों में मिल जाता है तथा उसे दूषित करता है। क्या आप यह बता सकते हैं कि ये वाहित मल और कहाँ कहाँ निकलते हैं? इस तरह निकलने वाले वाहित मल खुले नालियों से जाकर पेयजल स्रोतों से मिल जाते हैं, जिससे वातावरण प्रदूषित होता है। उन नालियों में खतरनाक मच्छर पैदा होते हैं जो मलेरिया, चिकनगुनिया, डेंगू जैसी बीमारियों के कारण होते हैं। वाहित मल के पेयजल पेयजल स्रोत में मिलने के कारण मनुष्य, जंतु एवं पेड़ पौधों से पेड़ पौधे भी इससे प्रभावित होते हैं। इसे हम एक चित्र के द्वारा समझ सकते हैं। आइए इस तरह बहाए गए अपशिष्ट जल का किस प्रकार प्रबंधन किया जा सकता है के बारे में जानने का प्रयास करते हैं। अपशिष्ट जल प्रबंधन। अपशिष्ट जल प्रबंधन आप जान चुके हैं कि किस प्रकार, किस तरह वाहित वाहित मल कई स्रोतों से प्रतिदिन बाहर निकलता है, इसलिए इसे नदियों में प्रवाहित करने से पूर्व उपचारित करना आवश्यक है। शहरों में वाहित मल को प्राय भूमि के अंदर पाइपों की मदद से सीधे जल स्रोतों में प्रवाहित कर दिया जाता है। भूमि के अंदर स्थित इन पाइपों के जाल को सीवर कहा जाता है, जो जलीय कचरों को जो जलीय कचरों को जो जलीय कचरों को उद्गम स्थान से विसर्जन स्थान तक ले जाते हैं। शिविर के ऊपर शिविर के ऊपर जगह जगह पर शिविर के ऊपर जगह जगह पर मेन होल पाए जाते हैं। मेन होल के द्वारा इन शिविरों की सफाई की जाती है की जाती है सफाई की जाती है। जलीय कचरों जलीय कचरों को सीधे जलीय कचरों को सीधे जल स्रोतों में प्रवाहित करने के पूर्व उपचारित करना आवश्यक है। इसके उपचार की प्रक्रिया निम्नलिखित तीन चरणों में पूर्ण होती है पूर्ण होती है। प्राथमिक उपचार सबसे पहले प्राथमिक उपचार सबसे पहले जलीय कचरों को नालियों की मदद से जगह जगह पर अवशिष्ट अवशित अवशित अवस्थित पंप हाउस में एकत्र किया जाता है। इसे पुनः मल सार्व संयंत्र संयंत्र सेवरेज प्लांट तक लाया जाता है। यहाँ बनी लोहे की जालियों की मदद से बड़ी वस्तु जैसे कचरे, कपड़े, प्लास्टिक के टुकड़े आदि को अलग छान लिया जाता है। इसके बाद प्राप्त जल को अवसादन टैंक, सेडिमेंटेशन टैंक में डाला जाता है। इसमें निलंबित, इसमें निलंबित कंकड़, इसमें निलंबित कंकड़, बालू जैसे अशुद्धियाँ नीचे बैठ जाते हैं। इन अशुद्धियों को प्राथमिक कीचड़, प्राइमरी स्लज कहा जाता है। इस कीचड़ को बाहर निकाल दिया निकाल लिया जाता है, जिसे जीवाणु एनारोबिक बैक्टीरिया द्वारा अपघटित कर इसका उपयोग बायोगैसों तथा जैव उर्वरक बनाने में किया जाता है। द्वितीयक द्वितीयक उपचार द्वितीयक उपचार। इसके बाद उपचारित जल को खुले वातन टैंक, एरेशन टैंक में डाला जाता है। यहाँ उपस्थित वायवीय जीवाणु एरोबिक बैक्टीरिया जल में उपस्थित कार्बनिक पदार्थों को ऑक्सीकृत कर देते हैं। यह क्रिया पूर्णतः जैविक जैविक होती है। जीवाणु को श्वसन क्रिया के लिए ऑक्सीजन की आवश्यकता होती है, इसलिए ऑक्सी ऑक्सीकरण क्रिया को तीव्र करने के लिए बाहर से टैंक में हवा प्रवाहित की जाती है। इस उपचार के बाद इस उपचार के बाद बची अशुद्धियों को द्वितीयक कीचड़ सेकेंडरी स्लज कहते हैं। इससे भी जैव उर्वरक एवं बायोगैसों बनाया जाता है। बायोगैसों का उपयोग ईंधन के रूप में होता है। तृतीय उपचार, इसके बाद उपचारित जल को क्लोरिनेशन टैंक में डाला जाता है, जिससे जल में उपस्थित हानिकारक सूक्ष्मजीव समाप्त सूक्ष्मजीव सूक्ष्मजीव समाप्त हो जाते हैं। इस उपचारित जल को जल स्रोतों में प्रवाहित किया जाता है। इस जल का उपयोग सिंचाई तथा औद्योगिक प्रक्रमों में किया जाता है। और जल को जलकुंभी वाटर हाइसिंथ और यूकेलिप्टस भी तेजी से अपने आसपास के दूषित जल को अवशोषित करते हैं और वातावरण अवशोषित करते हैं तथा वातावरण में शुद्ध जल वाष्प मुक्त करते हैं। घरों में घरों में शुद्ध पेयजल की व्यवस्था। आप जो पेयजल विभिन्न स्रोतों से प्राप्त कर उपयोग करते हैं, क्या वह शुद्ध है? उसमें भी कई प्रकार की घुलनशील तथा अघुलनशील अशुद्धियाँ होती हैं। उनके उपचार के लिए कई तरह के फिल्टर बाजार से क्रय किए जाते हैं। उनमें से कुछ फिल्टर के नीचे चित्र दिए गए हैं। क्या घरेलू उपाय के द्वारा भी हम शुद्ध जल प्राप्त कर सकते हैं? एक बर्तन में गंदा जल लीजिए, उसमें थोड़ी सी फिटकरी डालिए तथा उसे चम्मच से अच्छी तरह मिला दीजिए मिला लीजिए। आप क्या देखते हैं? कुछ देर में आप देखेंगे कि जिस बर्तन में फिटकरी डाली गई थी उस जल में उपस्थित गंदगियाँ बर्तन के तल पर बैठ गई है तथा जल साफ हो गया। पुनः हम इस साफ जल को छानापत्र की मदद से छानकर और साफ जल प्राप्त कर सकते हैं। घरेलू सावधानियाँ, घर में उपयोग किए जाने वाले पेयजल को साफ सूती कपड़े से भी छाना जा सकता है। पानी में उबाल कर भी अशुद्धियाँ पानी को उबाल कर भी शुद्ध किया जा सकता है। इन्हें भी जानिए। यह सुझाव दिया गया है कि हमें वाहित मल संयंत्रों के चारों ओर यूकेलिप्टस के वृक्ष लगाने चाहिए। ये वृक्ष समस्त अतिरिक्त अपशिष्ट जल को अवशोषित कर लेते हैं और वायुमंडल में निर्मित करते हैं। जागरूक नागरिक बने। आप जान चुके हैं कि अपशिष्ट पदार्थ की उत्पत्ति मानव के प्राकृतिक एवं सामाजिक क्रियाकलापों का परिणाम है, लेकिन हमारे प्रयासों से हम इसे सीमित आवश्यक कर सकते हैं। प्राय हम सभी कूड़े कचरे से उठने वाले दुर्गंध से परेशानी का अनुभव करते हैं। वर्षा काल में स्थिति स्थिति और भी भयावह हो जाती है।
जब नालियाँ उमड़ने लगती हैं और उनका कचरा सड़कों पर फैल जाता है, ये परिस्थितियाँ अत्यंत अस्वास्थ्यकर एवं रोगकार हो सकती हैं। सड़कों पर बिखरे सड़कों पर बिखरे कचरे या अपशिष्ट पदार्थों पर रोगवाहक मच्छर, मक्खियाँ तथा अन्य कीड़े पनपने लगते हैं। एक जागरूक नागरिक के नाते हमारे कर्तव्य हमारा कर्तव्य है कि आप नागर नगर पालिका तथा पंचायत को इन विषम परिस्थितियों के बारे में आगाह कीजिए। यदि किसी घर से निकलने वाला वाहित जल पास पड़ोसी में गंदगी फैला रहा हो तो आप उनमें अन्य नागरिकों के स्वास्थ्य के प्रति संवेदनशील होने का निवेदन कीजिए। क्या हम इस तरह अपने कर्तव्यों का निर्वाह कर अपशिष्ट अपशिष्ट जल उपचार संयंत्र का बोझ कम नहीं कर सकते? स्वच्छता की कमी और रोग। एक क्या स्वच्छता क्या स्वच्छता की कमी और दूषित पेयजल अनेक रोगों का कारण बनते हैं? आइए हम अपने देश की स्थिति पर चर्चा करते हैं। हमारी जनसंख्या का एक बड़ा भाग, लगभग जनसंख्या का बाईस प्रतिशत आज भी शौचालय की शौचालय की सुविधा में सुविधा से वंचित है। ऐसी वैसी जनसंख्या का बड़ा भाग खुले स्थानों, नदी के किनारे, रेल की पटरियों, सड़क किनारे, खुले मैदान में, खेतों और अनेक बार सीधे जल स्तरों में ही मल त्याग करता है। अनुपचारित मानव मल स्वास्थ्य संकट का, का एक कारक। इससे जल और मृदा का प्रदूषण हो सकता है। सतह पर उपलब्ध जल और भौम जल दोनों मानव मल से प्रदूषित हो जाते हैं। अतः अनुप अनुपचारित अनुपचारित मानव मल जल जनित हेपेटाइटिस और पेपिच और पेचिस जैसे रोगों का कारण है रोगों का कारण है। वाहित मल निपाटन की वैकल्पिक व्यवस्था। क्या स्वच्छ क्या स्वच्छता की स्थिति सुधारने के लिए कम लागत कम लागत के यथा स्थान यथास्थान यथास्थान वाहित वाहित मल निपाटन तंत्रों को बढ़ावा दिया जा सकता है। इसके कुछ उदाहरण सेप्टिक टैंक, रासायनिक शौचालय, कंपोस्टिंग पिट आदि हैं जिनका उपयोग किया जा सकता है। सेप्टिक टैंक उन स्थानों के लिए उपयुक्त है जहां मल वहन की व्यवस्था नहीं है, जैसे अस्पताल अस्पताल, विद्यालय भवन, अलग अलग बने मकान अथवा चार से पाँच घरों का समूह। क्या आप बता सकते हैं कि हवाई जहाज़ में वाहित मल का निपाटन कैसे होता है? कुछ संगठन मानव अपशिष्ट के स्वच्छता पूर्वक निपटान की तकनीक सुविधाएँ प्रदान करते हैं। इन शौचालयों में इन शौचालयों में अपमार्जन इन शौचालयों में अपमार्जन की आवश्यकता नहीं होती। शौचालयों से मल बंद नालियों से होता है हुआ नाली से होता हुआ बायोगैसों संयंत्र में चला जाता है। उत्पन्न होने वाली बायोगैसों का उपयोग ऊर्जा के स्रोत के रूप में किया जाता है। आप बताइए, प्रदूषित जल को स्वच्छ करने के कुछ घरेलू उपाय लिखिए। प्रदूषित जल से होने वाले पाँच रोगों के नाम लिखिए। जल को प्रदूषित होने से बचाने संबंधी कुछ स्लोगन लिखिए। स्वर्गीय सार्वजनिक सार्वजनिक स्थलों पर स्वच्छता। हमारे देश में समय समय पर मेलों का आयोजन होता रहता है। बड़े संख्या में बड़ी संख्या में लोग इनमें भाग लेते हैं। इसी प्रकार बाजार, मेला, रेलवे स्टेशन, बस स्टैंड, एयरपोर्ट, अस्पताल आदि बहुत भीड़ वाले सार्वजनिक स्थल होते हैं। यहाँ रोज़ हज़ारों लोग आते हैं। यहाँ बहुत मात्रा में अपशिष्ट पदार्थ जनित जनित होता है। क्या इसका उचित निपटान जरूरी है? अगर ऐसा नहीं किया जाए तो इसका क्या प्रभाव पड़ेगा? इससे कई तरह के लोग रोग फैल सकते हैं। इस सरकार द्वारा स्वच्छता के कुछ नियमित मानक निर्धारित किए हैं, किंतु दुर्भाग्य से इसे सख्ती से लागू नहीं किया जाता। हमें कूड़े को हमें कूड़े को इधर उधर फेंकने के बजाय कूड़ेदान में ही डालना चाहिए। यह हम सबकी ज़िम्मेदारी है, यह हम सबकी जिम्मेवारी है। इसमें हमारी सहभागिता इसमें हमारी सहभागिता क्या है? नष्ट होने वाले कूड़े, कागज़, पत्ता, बचे हुए खाद्य पदार्थ, अनाज को गड्ढे में डालकर कंपोस्ट खाद बनाइए। नष्ट नहीं होने वाले ठोस कूड़े, प्लास्टिक, कपड़ा, पंखा, पंख, शीशा, लोहा, लकड़ी, रबड़ आदि को अलग से कूड़ेदान में डालिए, जिसका उपयोग बड़े बड़े गड्ढों को भरने में किया जा सकता है। ठोस कूड़े नष्ट नहीं होने वाले को कभी भी नाली या सिंक में नहीं डालिए। बचे हुए खाद्य पदार्थ को कदापि प्लास्टिक के कवर में डालकर नाले या बाहर मत फेंकिए। अपना पर्यावरण स्वच्छ और स्वस्थ रखने में भी हम सभी को भूमिका निभानी है। जल स्रोतों को स्वच्छ, स्वस्थ अवस्था में बनाए रखने के लिए आपको अपने उत्तरदायित्व को समझना चाहिए। हमें अपने जीने के तौर तरीकों में अच्छी स्वच्छता की आदतों को अपनाना चाहिए। हमें वाहित मल के दुष्प्रभावों से मुक्त होने के लिए स्वयं जागरूक होना पड़ेगा, साथ ही अपने समाज को भी प्रेरित करना होगा। हमारा देश एक परिवार के समान है, यदि सभी व्यक्ति मिलकर कार्य करें तो बहुत कुछ हो सकता है। सामूहिक कार्य में अत्यधिक शक्ति होती है। कृमि कृमि प्रसंस्करण शौचालय, भारत में ऐसे शौचालय भी शौचालय भारत में ऐसे शौचालय के रूपरेखा का परीक्षण किया गया है, जिसमें मानव मल को केंचुओं द्वारा उपचारित किया जाता है। केंचुओं के उपयोग से उपयोग में जल की बहुत कम मात्रा की आवश्यकता होती है। इसका संचालन बहुत सरल एवं स्वच्छ है। मानव मल पूर्णतः कृमि केकों में परिवर्तित हो जाता है, जो मृदा के लिए अति समृद्ध पोषक है।